हेलो एवरीवन, तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि जो HPPSC में photo And Signature upload करते हैं उसको कैसे अपलोड करना है, ठीक है। क्या इसका साइज़ रहेगा, क्या इसका फॉर्मेट रहेगा, क्या इसकी डायमेंशन रहेगी और कौन सी साइट से आपको इसका जो साइज़ है, डायमेंशन है, ठीक है, फॉर्मेट है, वो आपको चेंज करना या रिड्यूस करना है, पूरा बताऊंगा, ठीक है। बहुत से कैंडिडेट को photo अपलोड करने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है, तो उसी के लिए मैंने ये वीडियो रिकॉर्ड किया, ठीक है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो जैसे ही आप न्यू रजिस्ट्रेशन करोगे और आप Photo And Image के ऊपर पहुंच जाओगे, अपलोड इमेज के ऊपर पहुंच जाओगे, तो यहाँ पे आपको अपनी photo अपलोड करनी होगी। जैसा कि यहाँ पर आपको यहाँ पर बताया है कि जो इसका डायमेंशन रहेगा वो रहेगा 3.5 सेंटीमीटर इंटू 4.5 सेंटीमीटर। तो जो 3.5 सेंटीमीटर वो चौड़ी होनी चाहिए और 4.5 लंबी होनी चाहिए, ठीक है। जो इसकी हाइट होगी वो होगी 4.5 सेंटीमीटर और जो इसकी वर्टिकल में लेंथ होगी वो होगी 3.5 सेंटीमीटर। और जो इसका फॉर्मेट होगा वो होगा JPG, JPEG और PNG रहेगा, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। और जो photo का साइज़ रहेगा वो रहेगा 10 KB to 100 KB, ठीक है। और जो Signature है उसका साइज़ रहेगा 10 टू 50 KB। तो चलिए इस फॉर्मेट में और इस डायमेंशन में इसको चेंज कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको जाना है गूगल के ऊपर। जैसे ही आप गूगल बार के ऊपर जाओगे तो वहाँ पर आपको टाइप करना होगा SBI Photo Resizer, ठीक है। SBI Photo Resizer के ऊपर आप क्लिक करोगे तो आपको ये एक साइट के ऊपर ले जाएगा। तो जो सबसे पहली साइट होगी SBI Photo Resizer online free tool, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। और सबसे पहले यहाँ आप देख सकते हो कि SBI Photo Resizer खुल के आ जाएगा। यहाँ पर आपको क्लिक करना है सेलेक्ट फाइल के ऊपर। यहाँ पर आपका जो फाइल, आपका जो photo होगा वो अपलोड होगा। उसके बाद आपने अपना एक photo सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है, अपलोड कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपने नीचे आना है और यहाँ पर पिक्सल डायमेंशन देख लेने हैं, ठीक है। यहाँ पर आप साइज़ देख सकते हो 50 के बी बता रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसको चेंज करेंगे, ठीक है, कौन कौन सा डायमेंशन रहेगा हमारा। तो सबसे पहले यहाँ पर हम सेटिंग में जाएंगे और सेटिंग में जाने के बाद अब हमें यहाँ पर आप देख सकते हो पिक्सल, सेंटीमीटर, मिलीमीटर, इंचेस में आ चुके ऑप्शन, लेकिन अभी हमें सेंटीमीटर में चेंज करना है, तो हम सेंटीमीटर के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर ब्रेड्थ लिखा हुआ है, ठीक है, हम ब्रेड्थ में 3.5 सेंटीमीटर लिख देंगे और यहाँ पर हाइट में इसका 4.5 सेंटीमीटर लिख देंगे, ठीक है। तो जैसे ये कर लोगे, यहाँ पर आप DPI के ऊपर क्लिक करोगे तो जो DPI रहेगा वो रहेगा आपका 200 और यहाँ पर आप साइज़ अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हो। अगर आपकी जो इमेज है हैवी है तो ऑटोमेटिक क्या ये साइज़ ज़्यादा बताएगा और यहाँ से आप चेंज कर सकते हो, ठीक है। देखिए हमारा अब यहाँ पे विड्थ और हाइट आ चुकी है। तो अब हमें सेलेक्ट कर देंगे इसको और यहाँ से आप देख सकते हो JPEG या JPG में भी लिख सकते हो, कन्वर्ट कर सकते हो। फिर यहाँ पर डाउनलोड के ऊपर क्लिक करोगे और आपकी जो फाइल है वो डाउनलोड हो जाएगी, ठीक है। आपका जो photo है वो जो साइज़ यहाँ पर चाहिए वहाँ पर वो हो जाएगा, ठीक है। फ़ोटो डाउनलोड करने के बाद अब यहाँ पर आप सिग्नेचर के ऊपर क्लिक करोगे और यहाँ पर एक सिग्नेचर की फ़ाइल जो फ़ोटो होगा आप अपलोड कर दोगे। और तो जैसे ही सिग्नेचर अपलोड हो जाएंगे तो जो यहाँ पर पिक्सल ऑलरेडी सेट है आपने उसी को ही उठाना है। ये जो पूरी डायमेंशन है वो HPPSC की साइट उठा लेती है, ठीक है। तो यहाँ पर आप चेंज करना चाहते हो तो चेंज कर सकते हो, नहीं तो आप इसी को ही रहने दोगे, ठीक है। तो इसको भी आप डाउनलोड कर लोगे, ठीक है। यहाँ से आप डाउनलोड के ऊपर क्लिक करोगे और ये डाउनलोड हो गया, ठीक है। तो आपकी फ़ोटो सिग्नेचर दोनों डाउनलोड हो चुके हैं, जो हमें साइज़ चाहिए था वो डाउनलोड हो चुके हैं। अब हमें दोबारा आना है HPPSC की साइट के ऊपर, ठीक है। यहाँ पर आपने आना है, फ़ोटो के ऊपर क्लिक करना है और जो आपने यहाँ से डाउनलोड की थी अभी भी जो आपने रिसाइज़ किया उसको यहाँ पे अपलोड कर देना है। साथ में जो सिग्नेचर होगा आपका यहाँ पर वो सिग्नेचर अपलोड कर देना है और यहाँ पर प्रोसीड टू नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। तो जो साइज़ इनको चाहिए होगा वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा और जो आपकी फ़ोटो एंड सिग्नेचर होगी वो अपलोड हो जाएगी, ठीक है। तो जिसको ये प्रॉब्लम आ रही है तो वो इससे ठीक कर सकता है, ठीक है। तो फिलहाल इस वीडियो में आप इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कोई अगर डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। Thank you.